अब हम एक सप्लायर का खाता बनाएँगे। सप्लायर का नाम है universal trading company, alias UTC. Account का प्रकार है सप्लायर। अकाउंट का ग्रुप होगा सन्ड्री क्रेडिटर्स। अदर ग्रुप में हम assets, current assets, loan and advance, advance to supplier लेंगे। यदि इस खाते का बैलेंस डेबिट में होगा तो अंतिम खातों में यह सन्ड्री क्रेडिटर की बजाय एडवांस टू सप्लायर ग्रुप में आएगा। यह Tunir Accountant की एक अनुपम सुविधा है जो आप और कहीं नहीं पाएँगे। सिर्फ यही नहीं, ऐसी बहुत सी सुविधाएँ हमने Tunir Accountant में दी हैं जो आज तक किसी और अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में नहीं पाई गई हैं, जो आपकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाती हैं। इस खाते के लिए हम बिल बाय बिल बैलेंस रखना चाहते हैं। यदि खाते का प्रकार सप्लायर या कस्टमर होता है तो ये पेजेस अपने आप जानकारी डालने के लिए एनेबल हो जाते हैं। यहाँ हम संपर्क के संबंधित जानकारी डाल सकते हैं। Contact person, fax, email, phone office, mobile number and phone residence और पता यहाँ डाल सकते हैं। हम एक खाते के लिए दो तरह के पते रख सकते हैं, ऑफिस एड्रेस और शिपिंग एड्रेस। जब आप सिटी चुनते हैं तो उस शहर की पिन नंबर की पहली तीन संख्याएँ अपने आप आ जाती हैं, जिससे पिन नंबर डालने में गलती नहीं होती। टैक्सेस सेल्स और टैक्सेस परचेस ये दो पेजेस के बारे में हम बाद में समझेंगे, अभी इन्हें ऐसे ही रहने देते हैं। लिमिट्स, यहाँ से आप खातों की डेबिट या क्रेडिट लिमिट्स एवं ड्यू डेज सेट कर सकते हैं। इसका मतलब है यदि आपने खाते में डेबिट लिमिट में दस हजार रुपये डाल दिए हों तो खाते में किसी भी ट्रांजैक्शंस के द्वारा यदि डेबिट बैलेंस दस हजार से ज्यादा होगा तो वहाँ ट्रांजैक्शन रोक दिया जाएगा। पैन एटसेट्रा। यहाँ हम पार्टी का PAN number, TIN number, CST number आदि रख सकते हैं। यदि आप चाहें तो याददाश्त के लिए खाते से संबंधित कोई नोट भी डालकर रख सकते हैं। सर्विस प्रोवाइडर यानी सेवा प्रदाता प्रकार का खाता होने की स्थिति में हम यहाँ से टीडीएस को लागू कर सकते हैं।
अभी हम इसे छोड़ रहे हैं एवं जब सर्विस प्रोवाइडर प्रकार का खाता बनाएँगे, तब इसके बारे में बात करेंगे। हम सप्लायर प्रकार के खाते से संबंधित सारी जानकारी डाल चुके हैं। यहाँ एक और महत्वपूर्ण सुविधा है। यहाँ आप एक पेपर क्लिप आइकॉन देख रहे हैं। यह Tunir Accountant की एक अनुपम और मौलिक सुविधा है। इस आइकॉन पर क्लिक करके आप इस खाते के साथ किसी भी प्रकार का दस्तावेज़ संलग्न कर सकते हैं और भविष्य में जब कभी भी आपको इस खाते से संबंधित किसी भी प्रकार के दस्तावेज़ की ज़रूरत हो तो आपको उसे फाइल्स में ढूँढने की ज़रूरत नहीं होगी। सिर्फ़ इस अटैचमेंट बटन को दबाइए और आपके सारे संबंधित दस्तावेज़ स्क्रीन पर मिल जाएँगे। यह आपका पेपरलेस ऑफ़िस की ओर एक महत्वपूर्ण कदम होगा। यहाँ आप किसी भी प्रकार की फ़ाइल संलग्न कर सकते हैं, चाहे वह माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फ़ाइल हो या एक्सेल फ़ाइल हो, पीडीएफ फ़ाइल हो या जिप फ़ाइल हो। आप किसी भी डॉक्यूमेंट को सीधे स्कैन करके भी संलग्न कर सकते हैं। एक खाते के साथ आप जितने चाहे उतने दस्तावेज़ संलग्न कर सकते हैं और जब आप संलग्न डॉक्यूमेंट्स पर डबल क्लिक करेंगे तो यह अपने संबंधित सॉफ्टवेयर में खुल जाएगा। जैसे अगर वर्ड फ़ाइल होगी तो एमएस वर्ड में और अगर पीडीएफ फ़ाइल होगी तो अडोब रीडर में। अब हम सेव एंड नेक्स्ट बटन दबाकर यह खाता बनाना पूर्ण करेंगे।